गवार और मॉडर्न बहू की प्रेगनेंसी।
जानकी ने अपने बड़े बेटे विश्वास की शादी शिवानी से करी थी। दोनों की शादी को दो साल हो गए थे, लेकिन खुशखबरी की गूंज अभी तक किसी ने नहीं सुनी थी। इसीलिए अब वो अपने छोटे बेटे शौर्य की शादी करने की बात कर रही थी। इतने में शौर्य आकर कहता है,
माँ, आपको मेरी शादी करवानी है तो करवा दो, क्योंकि मैंने आपकी बहू को ढूंढ लिया है। वो बहुत अच्छी है और मॉडर्न है। हाँ, आपके थोड़े ख्यालात उससे मिलेंगे नहीं, लेकिन समय के साथ सब अच्छा हो जाएगा।
अच्छा देवर जी, आप तो बड़े चंट निकले, जरा हमें भी तो दिखाइए हमारी देवरानी कैसी है। अगर अच्छी नहीं हुई तो नहीं करवाऊंगी।
ये सुनकर शौर्य अपनी माँ को गर्लफ्रेंड अनामिका की फोटो दिखाता है, जिसे देखकर जानकी कहती है,
हाय मैं मर जावा, बहुत सोनी है मेरी बहू। चल ठीक है, मैं तेरी शादी इसी से ही करवाऊंगी।
सच्ची माँ, सच्ची? ये बल्ले बल्ले।
माँ जी ने स्वीकार कर लिया। लो चली मैं अपने देवर की बारात लेके, लो चली मैं, ना बैंड बाजा ना ही बाराती, खुशियों की सौगात लेके लो चली मैं।
सभी खुशी से झूमने लगते हैं कि कुछ दिन बाद जानकी पंडित जी से शुभ मुहूर्त निकलवाकर अपने बेटे शौर्य की शादी उसकी पसंदीदा लड़की अनामिका से करवा देती है। वो अपनी नई बहू का गृह प्रवेश करती है, जिसके बाद सब अपने कमरे में जाकर आराम करते हैं। अगले दिन गवार बहू शिवानी हर रोज की तरह जल्दी उठकर घर की सफाई कर देती है और तुलसी में जल चढ़ाती है। तो वहीं मॉडर्न बहू अनामिका स्लीवलेस ब्लाउज पहनकर सास के पास आती है।
गुड मॉर्निंग माँ जी, कैसी हैं आप? शादी की थकान उतर गई? बताइए मैं पहली रसोई में क्या बनाऊं? गुड मॉर्निंग बहू, शादी के पहले दिन पैर छूते हैं, ये भी नहीं पता तुझे? और ये कपड़े कैसे पहने हैं, थोड़ा आसपास का माहौल देखकर पहन, भला ये भी कोई साड़ी पहनने का तरीका है?
तभी अनामिका अपनी सास के पैर छूकर कहती है,
पहली बात तो माँ जी, मुझे इतना झुककर पैर छूने की आदत नहीं, इसलिए आज कर दिया, पर कभी नहीं करूंगी। दूसरी बात, मैं मॉडल हूँ तो मुझे अपने तरीके से तैयार होना था। मैं नहीं चाहती मैं जेठानी जी या बाकी औरतों की तरह दिखूं और बाजू वाले पुराने जमाने के ब्लाउज पहनूं। बहू ये संस्कारी।
उसके इतना कहते ही बड़ी बहू पीछे से इशारा करती है। जानकी समझ जाती है और कहती है,
ठीक है बहू, लेकिन इससे ज्यादा बिना तहजीब के साड़ी ब्लाउज मत पहनना। जो तुम्हें अच्छे से बनाना आता है वो मीठे में बना लो। जी माँ जी।
ये कहकर अनामिका रसोई में खाना बनाने चली जाती है। उसके हाथ का बना मूंग दाल का हलवा खाकर घर के सभी लोग खुश हो जाते हैं और उसे शगुन देते हैं।
वक्त गुजरता है। एक मॉडर्न बहू होने के नाते भी वो अपनी ससुराल की सारी जिम्मेदारी अच्छे से संभालती है, लेकिन वो कुछ खास अपनी गवार जेठानी को पसंद नहीं करती थी। फिर एक दिन अनामिका की अचानक से तबीयत खराब होती है तो सास घर पर डॉक्टर को बुलाती है। डॉक्टर की जांच करने पर पता चलता है कि अनामिका गर्भवती है। ये बात सुनकर जानकी खुशी से उछल पड़ती है और कहती है,
डॉक्टर साहब, आपने मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी खुशी मुझे सुनाई है। ये लीजिए आपका इनाम, इनसे आप अपने लोगों को लड्डू खिला देना।
ये सुनकर डॉक्टर चला जाता है। सास अनामिका से कहती है,
बहू, मैं बहुत खुश हूँ। बड़ी बहू ने तो मुझे ये खुशी नहीं दी, लेकिन तूने दे दी। अब तू देख मैं तेरा कितना ख्याल रखूंगी। शिवानी बहू, जरा अनामिका की नजर उतारने के लिए लाल मिर्च ले आ। जी माँ जी, मैं अभी लेकर आती हूँ। आखिर मैं भी तो ताई जी बनने वाली हूँ।
शिवानी अनामिका की नजर उतारने के लिए लाल मिर्च लेकर आती है। जानकी अनामिका के सर से लाल मिर्च घुमाकर बाहर जला देती है। फिर वो उसके लिए जूस लेकर आती है। इतने में शिवानी बेहोश हो जाती है। जानकी फटाफट से उसके लिए भी डॉक्टर बुलाती है और तभी उसे शिवानी के गर्भवती होने की खुशखबरी मिलती है। इसे सुनकर सास का दिल गदगद हो जाता है और वो नाचने लगती है। दोनों बहुत खुश थीं कि उनके पति आकर कहते हैं,
क्या बात है माँ, आप इतनी खुशी से नाच क्यों रही हो? पहले तो कभी नहीं देखा।
अरे बच्चों, खुशखबरी ही ऐसी है, तुम दोनों पापा बनने वाले हो और मैं दादी, नाचूंगी ना फिर तो।
अरे भाई, ये तो बहुत अच्छी बात है, एक साथ घर में दो दो खुशियां आएंगी।
पूरा परिवार ये खुशखबरी सुनकर खुश हो जाता है। फिर सास अपनी दोनों बहू का एक साथ ख्याल रखती है। जानकी अपनी गवार बहू के हाथ पैरों की मालिश करती है। फिर वो अनामिका के पास आती है तो अनामिका कहती है,
माँ जी ऐसा है, मुझे ये सब नहीं करवाना, ये सब गवार तौर तरीके। मैं मॉडर्न हूँ और अपने बच्चे का खुद ख्याल रख लूंगी। मैं विटामिन्स जो खाती हूँ। बहू, ये जो तू अलग से विटामिन्स की गोलियां खा रही, इसकी जगह मैं तेरी मालिश करूंगी तो तू और तेरा बच्चा भी स्वस्थ रहेगा। माँ जी बिल्कुल नहीं, मुझे कोई मालिश नहीं करवानी, चिपचिपा लगता है।
ये सुनकर जानकी चुप हो जाती है। कुछ देर बाद जानकी दोनों बहुओं को उनके बच्चे और उनकी सेहत के लिए बीच बीच में घर के काम और शाम को टहलने के लिए कहती है। शिवानी तो उसकी बात मानकर वैसा ही करती है, लेकिन अनामिका नहीं करती। तो सास बोलती है,
बहू, तू टहलती क्यों नहीं है और हमेशा बिस्तर पर रहना ही ठीक नहीं होता। अब तुझे काम करना चाहिए जिससे बच्चा तंदुरुस्त रहे। माँ जी आप टेंशन मत लीजिए, उसके लिए मैंने अपना योगा टीचर को घर पर बुलाया है, वो मुझे व्यायाम करवा देंगी।
अनामिका की ये बात सुनकर जानकी को अजीब सा लगता है। कुछ देर बाद अनामिका की योगा टीचर आकर उसे गर्भवती व्यायाम करवाती है। ये देखकर जानकी कहती है,
देख रही हूँ अनामिका बहू तो मेरी कोई बात नहीं सुनती, बस अपने मॉडर्न पैतरे ही अपनाती रहती है। हाँ, मैं थोड़ी गवार हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि मुझे कुछ देखभाल करना नहीं आता। कोई बात नहीं माँ जी, वो जैसा चाहती है उसे वैसा करने दीजिए। आखिर वो भी तो ये सब अपने बच्चे और खुद को स्वस्थ रखने के लिए ही कर रही है। मैं तुझसे अनामिका की कोई भी बात कहूँ तू हमेशा उसका पक्ष लेती है। अरे मैंने तेरे लिए गोंद के लड्डू बनाए थे, जरा खा ले। अनामिका बहू से भी पूछ लेती हूँ।
ये कहकर जानकी शिवानी को गोंद के लड्डू खिला देती है और वो उसे रोज दूध के साथ दिया करती थी, लेकिन अनामिका इसे भी मना कर देती है। इस तरह दोनों के नौ महीने पूरे हो जाते हैं। मॉडर्न जमाने की वजह से अनामिका घर पर अपने पति के साथ प्रेगनेंसी फोटोशूट करवाती है, जिसे देख जानकी हैरान थी। ऐसे ही एक दिन बहुत तेज बारिश हो रही थी। शिवानी सेब खा रही थी कि अचानक उसे लेबर पेन शुरू हो जाता है। तेज बारिश के कारण बाहर नहीं जा सकते थे, तो फिर जानकी सामने वाली पड़ोसन को, जो कि दाई थी, उसे बुला लेती है। ये देखकर अनामिका कहती है,
माँ जी आप हॉस्पिटल के होते हुए भी दाई माँ का सहारा लेंगी, ये ठीक नहीं होता। बहू ये चीज़ पुराने समय से चली आ रही है, तू इसे गलत कैसे कह सकती है? तू यहाँ पर आराम से बैठ, दाई माँ आप चलिए।
ये सुनकर दाई माँ कमरे में जाकर शिवानी की अच्छे से डिलीवरी कर देती है। उसे बेटा पैदा होता है। ये देख जानकी की आंखों में आंसू आ जाते हैं। वहीं दूसरी ओर अनामिका को भी लेबर पेन होने लगता है और वो कहती है,
माँ जी मुझे जल्दी से हॉस्पिटल लेकर चलिए। बहू ऐसी हालात में तेरा बाहर जाना ठीक नहीं है। देख तेरी जेठानी के भी बच्चा अच्छे से हो गया। नहीं माँ जी, आह मुझे पुराने तरीकों पर भरोसा नहीं, मुझे हॉस्पिटल ही जाना है। शौर्य बेटा तेरी बीवी नहीं सुनेगी, जल्दी से हॉस्पिटल चल, गाड़ी निकाल।
ये सुनकर शौर्य अपनी पत्नी और माँ को हॉस्पिटल ले जाता है, जहां डॉक्टर अनामिका की क्रिटिकल कंडीशन देखकर सी सेक्शन कर देते हैं। अनामिका को बेटी होती है। उसे बहुत दर्द होता है, जिस वजह से तीन चार दिन बाद डिस्चार्ज होकर अनामिका घर पर आती है। तभी हाथों में बच्चा लिए जेठानी उसके पास आती है और जानकी अपने हाथ से अनामिका को सूप पिलाकर कहती है,
बुरा मत मानिए बहू, लेकिन मैं तेरे भले के लिए ही कह रही थी। तू अपने मॉडल तरीके से बच्चे को जन्म देना चाहती थी, इस वजह से तुझे कितने स्टिचेस आए हैं। डॉक्टर को तो पैसा बनाने का काम होता है, उन्हें ये थोड़ी पता है कि माँ को कितना दर्द सहना पड़ता है। ये दर्द तुझे दो तीन महीने रहेगा। अगर मेरी बात मानती तो दाई माँ तेरी नॉर्मल डिलीवरी करा देती। बड़ी बहू को देख, पांच दिन में ही अपना बच्चा लेकर खड़ी है और तू ज्यादा हिल-डुल भी नहीं सकती।
माँ जी, ये आपकी बात मैं अच्छे से समझ गई और मुझे पछतावा हो रहा है कि क्यों मैंने आपकी बात नहीं मानी। मुझे माफ़ कर दीजिए माँ जी। कोई बात नहीं बहू, अगर बड़े बुजुर्ग कोई बात कहते हैं तो वो अपने बच्चों के हित के लिए कहते हैं, ये हमेशा याद रखना।
इस तरह अनामिका मॉडर्न तरीके छोड़कर अपनी सास की कही बातें मानने लगती है और सबके साथ खुशी खुशी रहने लगती है। माया अपने पति यशवंत के साथ शुरू से एक घर के एक कमरे में रह रही थी। फिर उसके बड़े बेटे नीरज की शादी रूपल से हो जाती है। रूपल को भी ना चाहते हुए शुरू में परेशानी होती है, लेकिन वो भी ससुराल के एक कमरे में सास ससुर के साथ ही एडजस्ट हो जाती है। कुछ समय बाद छोटा भाई शुभम अपनी पसंद की मुस्लिम लड़की नीलोफर से शादी कर उसे घर की दहलीज पर ले आता है। मुस्लिम लड़की को बेटे के साथ हिजाब में देखकर सास माया बोलती है,
ये मैं अपनी आंखों से क्या देख रही हूँ शुभम? क्या तूने सच में एक मुस्लिम लड़की से शादी कर ली है? और तू इतना बेशर्म हो गया है कि इसे इस चौखट पर ले आया।
हाँ माँ, मैंने नीलोफर से शादी कर ली है क्योंकि हम दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं और अलग रह नहीं सकते थे। यहाँ कदम बढ़ाने में मुझे बहुत तकलीफ हुई, पर माँ मेरे पास इस घर के अलावा और कोई और जगह नहीं है। आपको नीलोफर को अपनाना ही होगा माँ। अरे बदतमीज, शर्म नहीं आती अपने बाप के सामने ऐसी बातें करते हुए? भूल गए इस घर की मर्यादा। हम हिंदू हैं और तूने मुस्लिम लड़की से शादी कर ली, समाज हम पर थूकेगा।
अब्बू जान, ये तो बाद में इंसानों ने हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई का नारा लगाया है, वरना पहले सब एक ही मजहब के थे। खैर, आप मुझे एक मौका दीजिए, मैं बिल्कुल रूपल बाजी की तरह बनकर दिखाऊंगी और आपको किसी बात का गिला शिकवा नहीं होने दूंगी। तुम मेरे बारे में जानती ही क्या हो कि मैं किस तरह रही हूँ इस एक कमरे के ससुराल में।
माँ, पिताजी, भैया भाभी, प्लीज नीलोफर और मुझे एक मौका दीजिए जिससे हम अपने रिश्ते को साबित कर पाए। प्लीज, नीलोफर बहुत अच्छी लड़की है।
पता नहीं अब इस घर में क्या क्या देखना पड़ेगा। एक छत के नीचे मुस्लिम बहू भी रहेगी अब हमारे साथ। ठीक है शुभम, अपनी बेगम को बता दे ससुराल में एक ही कमरा है और इसे एक कोने में रहना होगा। ले जा इसे वहां।
क्या सिर्फ यही एक कमरा है? मतलब यही रसोई, बाथरूम और सोने की जगह है? कोई बात नहीं शुभम, मैं एडजस्ट करने के लिए तैयार हूँ, जैसे बड़ी जेठानी जी ने किया है। ये सुनकर ना चाहते हुए भी माया अपनी मुस्लिम बहू का गृह प्रवेश कर घर में ले आती है, जहां उसे अपना अटैची रखने की भी जगह नहीं मिलती। शुभम, मैं इसे इतनी देर से रखने की कोशिश कर रही हूँ, लेकिन यहाँ जगह बन नहीं पा रही, जगह बहुत कम है।
जगह तो बहुत कम हो ही जाएगी क्योंकि पहले पांच जने रहते थे, अब छह जने रहेंगे। ये लो, मैंने इस कोने में तुम्हारा सामान रख दिया है, अब तुम यहीं से निकालना हमेशा।
शुभम, मुझे थोड़ा अजीब सा लग रहा है। वो क्या है ना, एक ही कमरे में अम्मी, अब्बू और भाईजान भाभी हैं, इन सबके सामने यही सोना पड़ेगा।
वो तो है, तुम फिक्र मत करो, मैंने पर्दा लगा दिया है।
इस तरह से वो अपने शौहर के साथ सो जाती है, मगर मच्छरों में उसे नींद कहाँ आती है। फिर जैसे ही नींद आती है तो माया जोर जोर से खर्राटे लेने लगती है, जिस आवाज को सुनकर रूपल कहती है, ओफो, कितने साल हो गए माँ जी का खर्राटे लगाकर सोना बंद नहीं हुआ। पता नहीं मेरी मुस्लिम देवरानी का क्या हाल हो रहा होगा, सोई या नहीं, मुझे तो बेचारी की आवाज ही नहीं आ रही।
अरे क्या खुसफुस कर रही हो, सो जाओ ना।
शुभम, मुझे नींद नहीं आ रही, बहुत शोर मच रहा है।
नीलोफर, मैं कुछ नहीं कर सकता, हाथ डाल लो।
पति की बात सुन नीलोफर सोने की कोशिश करती है। इतने में ससुर नींद में गाने लगते हैं।
जोर का झटका हाय जोरों से लगा, हाँ लगा, शादी बन गई उम्र कैद की सजा, हाँ सजा। ये उदासी जान की प्यासी, इससे अच्छा तुम ले लो फांसी।
या अल्लाह, शुभम, ये अब्बूजान रात में इंडियन आइडल का ऑडिशन दे रहे हैं क्या? वैसे ही नींद नहीं आ रही हमें।
अरे बेगम साहिबा सो जाइए म्यूजिक सुनते सुनते।
शौहर की बात मान नीलोफर गाने सुनते हुए सो जाती है। नींद पूरी होती नहीं है, उसे पहले पांच बजे उठकर नीलोफर नमाज पढ़ने लगती है कि तभी बड़ी बहू भी जल्दी उठकर घंटी बजाकर पूजा करने लगती है।
जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता जाकी पार्वती पिता महादेवा।
वहीं आरती की आवाज सुन माया भी उठ जाती है और देखती है कि उसकी दोनों बहू एक समय पर पूजा कर रही हैं, पर मुस्लिम बहू को देखकर आंखें बड़ी कर लेती है। तभी नीलोफर नमाज से उठती है तो सास को देखकर कहती है, अम्मी जान प्रणाम, अस्तगफिरुल्लाह। नमाज पढ़ने में आज परेशानी आई बाजी। आज इतनी तेज की घंटी क्यों बजा रही थी और इतनी जल्दी पूजा तो होती नहीं है, क्या जरूरत थी आपको इस समय उठने की? अच्छा, तो अब तुम बताओगी कि हमें पूजा कब करनी है? हमारा यही समय है, तुम्हारी तरह पांच बार भगवान को याद करने की जरूरत नहीं पड़ती। बाजी, भगवान को पांच बार याद करो या दस बार, फर्क ये पड़ता है कि हमने अल्लाह को कब कब याद किया। खैर अम्मी जान, हम पहली रसोई में क्या बनाएं?
मुझे तेरे हाथ से कुछ भी नहीं खाना, और तू हमारे चूल्हे को अपवित्र करेगी। मांस मच्छी से तो तेरा पेट भरता होगा।
अम्मी जान, आप फिक्र ना करें, हम मांसाहारी खाना नहीं बनाएंगे, हम अब से शाकाहारी ही हैं।
मैंने जो बोल दिया सो बोल दिया। तू अपने लिए अलग चूल्हा बना ले और उसी पर खाना बनाना।
माया की कठोर बात सुन नीलोफर नया चूल्हा बना लेती है। उसके लिए चूल्हा और छोटे से घर में रहना सब नया था, जहां वो सबका दिल जीतने के लिए कोशिश कर रही थी। चूल्हे पर खाना बनाकर जब वो शुभम को खिलाती है तो सास और बाकी जनों का भी उसके हाथ के बने खाने की खुशबू सूंघकर खाना खाने का मन करता है।
खुशबू अच्छी आ रही है बहू, तुमने शाकाहारी खाना बनाया है तो मुझे भी दे दो।
अभी देती हूँ अब्बू जान। मुझे खुशी है कि अब्बू और बाकी सब मान गए। नीलोफर जैसे ही उन्हें अपने हाथ का बना खाना खिलाती है, उसे खाकर सबका दिल खुश हो जाता है और वो थोड़ा थोड़ा उसे शगुन दे देते हैं, जिसके बाद सास ससुर उसे अपना लेते हैं। अब नीलोफर अच्छे से घुल मिल कर अपने ससुराल में एक कमरे में रहने लगी थी, पर रहने में अभी भी घिचपिच हो रही थी। ना वो ठीक से सो पा रही थी और ना ही उसका सामान आ पा रहा था। घर में एक शीशा होने के कारण कभी सास तैयार होती तो कभी बहू को, तो फिर कभी नीलोफर। ऐसे में नीलोफर खिसिया जाती है। कभी वो अपनी जेठानी का सामान उठाकर यूज करती थी तो कभी जेठानी उसकी चीजों को यूज करती थी, जिससे दोनों में अनबन भी हो जाती है, पर माफी मांग लेती है। वक्त गुजरता है। एक दिन सास दोनों बहू से कहती है,
बहुओं, अब तो तुम दोनों को इस घर में काफी समय हो गया, बड़ी बहू तुझे भी। आखिर तुम दोनों कब मुझे पोते पोती का मुंह दिखाओगी?
क्या पोते पोती का मुंह? कैसे माँ जी, एक कमरे के अंदर घर के सभी सदस्य रहते हैं। पति के साथ जो समय होता है वो तो हमें मिलता ही नहीं है ठीक से। मैं इतने सालों से उनसे बात भी नहीं कर पाई। आप बात करने की बात कर रही हैं बाजी? लाहौल विलाकुवत, यहाँ तो नींद हराम है, सामान रखने की भी जगह नहीं है। ऐसे में बच्चे की जगह कैसे बनेगी? माँ जी, हम अपनी दुनिया कैसे बनाएंगी? मुझे नहीं लगता कि बाजी या मैं आपकी इस इच्छा को कभी पूरा भी कर पाएंगे। पहले के जमाने में सब रह लेते थे, लेकिन अब मुमकिन नहीं है।
माफ कर दो बहुओं, इस तरीके से तो मैंने सोचा भी नहीं कभी, लेकिन मैं अपने बेटों से बात करूंगी, वो इस घर को बनवा देंगे।
तभी सास बहू की बात नीरज और शुभम सुनकर कहते हैं,
माँ, आपको कुछ कहने की जरूरत नहीं है। मैं और भैया समझ गए हैं कि अब हमें इस घर को बनवा लेना चाहिए। आखिर कब तक एक ऐसे कमरे में रहेंगे? हाँ माँ, आप परेशान मत होइए। कल से ही मैं काम चालू करवा देता हूँ, क्योंकि कुछ पैसे हैं, कुछ मैं लोन पर ले लूंगा।
भाईजान, शुभम, हमारी इस बात ने आपको दुख तो नहीं पहुंचाया ना? अगर मेरे मुंह से कुछ गलत निकल गया हो तो मुझे उसकी माफी दे दीजिए।
अरे नहीं, कोई बात नहीं। ये परेशानी एक ना एक दिन हल करनी ही थी ना हमें।
ये कहते ही नीरज और शुभम अगले दिन से अपने घर को बनवाने लगते हैं, जब तक किसी किराए के घर में रहते हैं। कुछ महीनों में उनका घर बनकर तैयार हो जाता है, जहां पहले फ्लोर पर सास ससुर रहते हैं और उसके दोनों फ्लोर पर उनके दोनों बहू बेटे खुशी खुशी रहने लगते हैं।